गन्ना उत्तरप्रदेश की मिठास को दुनिया के अंदर पहुचाता है और भाईों वेनों पिछले 6 वर्स की ने को प्लब्धियां विभाग के पास है सबसे बड़ा गन्ना उत्तपादक राच्ज है सबसे दिक चीनी उत्तपादन में भी बदल गया ऑि और सबसे दिक चीनी मिली ही नहीं बलकि सबसे दिक idanol उत्तपादन और सबसे दिक खानसारी यूनिट वाला राच्जा भी आध उत्तर दुबेश है यहां इस छेत्र में यह गए रिफोर्म के प्रणाम है मुझे याद है आज से छे वर्स पहले पर्ची के लिए परिसान होना पड़ता था पर्ची की चोरी घड़ तोली कोई जनपेद ऐसा नहीं था जहां गण्ना किसान उत्पादा को और वहां आंदोलन होते रहे हो और अंतमे अपनी पूरी मेहनत पे चीनी मिल और समय बंद होने के करण गण्ना किसान को आग लगाना पड़ता था किसान परिसान होता था गण्ना भेजने के बाद पैसा भुक्तान नहीं हो पता था वर्सों वर्सों का गण्ना मुलेक वकाय रहता था लेकिन च्छै वर्स में मैं सबसे पहले आवारी हूं आदने प्रधान मंत्री जी का जिनों ने उत्तर प्रदेश और देश के गण्ना किसानों के बारे में बहुत सकारत्मक भाव के साथ उस प्रकार के कारिक्रम लागों करवाई हैं जैसे उत्तर प्रदेश के अंदर जब 2017 में हम लोग आये थे 2010 से लेकर के 17 के पीच मैंने एक वर्स अभी वर्सों का कुछ न कुछ गन्ना मुल्य बुक्तान बाकी था और विशन मोड पर पहले इस कारिक्रम को किया गया कि 2010 से 2011, 2012, 2013, 2014 इस गन्ना मुल्य का पुक्तान पहले हो और उस गन्ना मुल्य का पुक्तान करते करते हम लोग आगे वढ़े तो चीनी मिल मालिकान भी मेरे पास आए क्योंकि हमें चीनी एक जहां गन्ना अतिबादक किसानों की समस्या को समाधान करना था उन्हें पर्ची की चोरी और घड़तोली से जहां मुफ्त करना था गन्ना जब तक खेट में रहेगा तब तक चीनी मिल चलेगी जहां इस प्रकार का वाताउन देना था लेकिन साथ-साथ चीनी मिल चलेगी तभी तो ये सब वो पाएगा इसलिए चीनी मिल मालिकों के साथ भी हमने संबाद बनाया और चीनी मिल मालिकों ने भी उस बारे में बहुत सकारत्यों बहुत से का कि एक साइकिल है जिसके कारण अक्सर डिमांड की अनुसार सप्लाई डिमांड और सप्लाई ये मार्केट का नियम है जब चीनी ज़्यादा हो जाएगी डिमांड नहीं रहती है तो डम पड़ी रहती है मार्केट में दाम नहीं मिलता है हम बुफ्तान नहीं कर पाते हैं अगर इथनौल बनाने की कारवाई को प्रमिशन हमें मिल जाए और उसकी डेंडिंग हो तो फिर काफी बड़े पैमाने पर हम गन्ना किसानों को समय पे गन्ना मुल्य का बुफ्तान कर पाएंगे और हम आभारी हैं प्रधान मंत्री मोदी जी के हमने पत्र रिखा अंडोध किया और प्रधान मंत्री जी ने इसकी सैमती भी आज ज्यादा तर चीनी मिलें चीनी भी बनाती हैं और साथ साथ इथनॉल बनाने का काम भी कर रही हैं उत्तर प्रधेश ग्रीन इनर्जी का भी एक माध्यम इथनॉल के माध्यम से बन चुका है और आज के दिन पर न केवल सरवाधिक गन्ना उत्पादक राज्य है बलकि सरवाधिक चीनी उत्पादक राज्य भी है, सरवाधिक इथनौल उत्पादक राज्य भी है, सरवाधिक खांसारी उद्योग को चलाने वाला राज्य भी है